हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए जी, चाची और चाचा 420 दोनों मिला के हो गए 840। तो इनकी थोड़ी सी पोल पट्टी खोलते हैं और जैसा कि आप सबको सामने दिखाई दे रहा है कि काला जामुन जो है वो गोरा हो गया है। <laughs> अरे इतना हैरान ना होइए, ये सारा फिल्टर का कमाल है। और तो यहाँ पे जो है काले जामुन ने पैसे पकड़ रखे हैं, कुछ नोटों की गड्डियां पकड़ रखी हैं। तो क्या आप लोगों को पता है कि ये पैसा कहाँ से आया है? आप लोगों को नहीं पता होगा तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि ये जो पैसा है ये दिया है हमारी चाची 420 ने बुढ़े को। क्यों? क्योंकि जो बुढ़ा आया, बुढ़े ने बात करना शुरू की, अपनी फैमिली के साथ मिलाना शुरू किया, चाची 420 को सूरत लेके गया। और जब 2-3 दिन चाची 420 अपने घर पे नहीं थी और कुत्ते की तरह जो, अ, चा-, काले जामुन ने रखवाली की है चाची 420 के घर की, तो ये उन सब कामों की कीमत है। और यही वजह है कि, अ, अब जो है वो सूरत वाली फैमिली भी आप लोगों को दिखाई देगी और आगे तो आप लोगों को एक और फ़ोटो दिखाई देगी, क्योंकि बहुत सारे व्यूवर्स ये भी क्वेश्चन करते हैं कि, अ, रंटाक जो है वो अमीना को इग्नोर करता है जब भी सायरा साथ में होती है। तो अब ये लोग अमीना को भी अपने साथ साथ रखने वाले हैं और ये रहा उसका प्रूफ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि किस तरीके से जो है मतलब काला जामुन जो है वो राजा की तरह बैठा हुआ है और साइडों में दो, दो जो है वो 420 रानियाँ बैठाई हुई हैं। तो सॉरी, अमीना को ऐसा बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन यार पैसे के हाथों बिक गए हैं तो फिर सब एक जैसे ही हैं, ठीक है। नहीं तो अगर कोई खुददार इंसान होता तो इतना नहीं करता, लेकिन वही है कि पेट पालने के लिए इंसान को कुछ भी करना पड़ता है ना, जैसा कि चाची 420 ने किया आज तक, अब वही आगे जो है वो सायरा भी कर रही है कि, अ, भाई अब शोहर ने कह दिया है और शोहर के पास नोटों की गड्डियां आ गई हैं तो फिर अमीना को तो करना पड़ेगा ना, नहीं तो फिर घर खर्च कैसे चलेगा। तो ये है बात और ये है माजरा कि भाई व्यूवर्स, कुछ लोगों का ये भी कहना होता है कि ये हमारे कमेंट्स नहीं पढ़ती, कमेंट्स नहीं पढ़ती, तो ये आप लोगों की गलतफहमी है। ये सारे कमेंट्स पढ़ती है और ये सारी वो वो चीज़ें करती हैं जो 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 है वो ऑडियंस देखना चाहती है, जिन चीज़ों में ऑडियंस को आ, क्या कहते हैं उसको एंजॉय होता है। अगर हम लोग कल को इसको ये भी डिमांड कर देना कि चाची 420 जो है वो आ, किस में अपना बिकनी में आ जाए सामने, या फिर इसको कुछ और भी डिमांड कर दे, तो वो भी भाई मैडम आ जाएगी अपने व्यूज़ के लिए, ये कुछ भी कर सकती है। तो ये है। और चलिए जी थोड़ा सा व्लॉग की तरफ कर चलते हैं। तो व्लॉग देखो आप लोग देख ही सकते हो कि शुरू होता है। एक तो ये एक खुद ये टेढ़े मुंह वाली, एक ये दूसरा इसका भंगार वाला हस्बैंड जो कि ये खुद ही एक्सेप्ट करती है, ये टेढ़े हाथ वाला। तो दोनों की जोड़ी जो है वो ऊपर वाले ने, उम, एकदम, अ, टकाटक मिलाई हुई है। कहते हैं ना कि एक अंधा एक कोड़ी, कौन सी कहावत है वो थोड़ा सा निकल गया दिमाग से, राम मिलाए जोड़ी एक अंधा एक कोड़ी <laughs> तो वो है। तो देखो यहाँ पे तो आप लोगों को पता ही है भाई कीमा खा रहे थे, नाश्ता कर रहे थे। अच्छा एक और बात मुझे बहुत ज़्यादा अपसेट करने वाली लगी, जो कि ये हमेशा करती है अपने पेट के साथ, कि जब ये उसको लेके गई है ना सूरत, तो, तो आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने नो-, नोटिस किया होगा कि अब हम जब पेट पालते हैं, देखो आ, मेरे पास भी एक रैबिट था, अभी नहीं है वो, ठीक है, मेरे पास भी एक रैबिट था, तो हम कहीं भी उसको लेके जाते थे तो साथ में उसकी हर एक चीज़, उसकी ज़रूरत की, उसका खाना, उसका पानी पीने का, हर एक चीज़ हम अपने साथ रखते थे। लेकिन मोहतरमा ने देखा कि आप लोगों ने देखा कि मोहतरमा ने जो है वो उसके लिए उसके पानी पीने का बर्तन तक साथ में नहीं लेके गई थी, किस तरीके से बोतल में पानी दे रही थी। तो ऐसे में कौन सा जानवर पिएगा बताना ज़रा। और वो बोतल काटी भी किस तरीके से, इतनी तीखी थी वो, अगर बिल्ली चाहे भी उसमें अपना मुंह डालना तो हो सकता था कि उसको चोट लग सकती थी। तो ये कितनी एरोगेंट है, या मतलब कितना वो गंदी बात है। एरोगेंट वर्ड यहाँ पे मैंने गलत यूज़ कर लिया है, <laughs> तो मतलब ये चीज़ अच्छी नहीं है पेट के लिए खासकर। और यहाँ पे ये आप देख रहे हो ना फोटो, तो इसमें देखो भाई कि चाची 420 का थोबड़ा कैसा नज़र आ रहा है और कितना मतलब ब्लैक स्पॉट उसके चेहरे पे दिखाई दे रहा है। इतना स्किन ट्रीटमेंट करवाने के बाद भी, स्किन टाइटनिंग करवाने के बाद भी जो है वो तो कुछ भी कर ले, तेरा चेहरे से ये काले धब्बे नहीं जाने वाले, क्योंकि ये तेरा कर्मा है जो तेरे फेस पे दिखता है कि तूने आज तक क्या क्या किया होगा। और एक और बात बताओ यार, ये सारा देखो यहाँ पे तो बहुत अच्छे तरीके से हमें ब्लैक स्पॉट दिखाई दे रहा है, लेकिन इससे आगे वाली पिक्स में आपको वो दिखाई नहीं देगा। पता है क्यों? ये सारा ना जब भी चाची 420 जो है, ये देखो यहाँ पे दिख रहा है, नहीं दिखेगा आपको, क्योंकि जब भी चाचा, चाची 420 वीडियो बनाती है हमेशा फिल्टर लगा के ही वीडियो बनाती है। और फिर ये कहती है कि मैं ओरिजिनल हूँ, मैं नेचुरल हूँ, या फिर मैं कुछ भी कह लो, जो भी ये कहती है, जो भी अपनी बड़ाई करती है, आप सब लोग जानते हो। तो फ़िल्टर में क्या होता है ना, जब आप फ़िल्टर यूज़ कर रहे हो तो जब तक फ़िल्टर मतलब कैमरे के सामने आपका बिल्कुल सीधा फेस नहीं आएगा तब तक फ़िल्टर कैच नहीं होता। तो यहाँ पे इसका सीधा फेस आ रहा है तो फ़िल्टर कैच कर रहा है उस चीज़ को, तो इसके ब्लैक स्पॉट हट गए हैं। लेकिन पीछे वाली वीडियो में ये थोड़ा सा टेढ़ी थी तो इसीलिए वहाँ पे फ़िल्टर ने काम नहीं किया। और इससे आगे आने वाली वीडियो में भी आप लोगों को, सॉरी वीडियो नहीं, पिक्स, ठीक है, पिक्स, तो इससे आगे आने वाली पिक्स में भी आप लोगों को दिखाई देगा कि वहाँ पे इसका फेस फिर से थोड़ा सा टेढ़ा है, तो वहाँ पे भी इसके ब्लैक स्पॉट दिखाई दे रहे हैं। तो भाई ये सारा कमाल फ़िल्टर का है। और फिर पता नहीं किस तरीके से ये मोहतरमा जो है अपने आप को नेचुरल कहती हैं और अपने आप को नेचुरल मेंटेन कहती हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका फेस, इसका चेहरा जो है थोड़ा सा टेढ़ा है, तो यहाँ पे फिर से ब्लैक स्पॉट दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसा तो है नहीं ना कि मतलब पाँच मिनट में ब्लैक स्पॉट आते हैं और पाँच मिनट में गायब हो जाते हैं, ऐसा भी होता है क्या?
<laughs> तो ये था मेन रीज़न। अच्छा एक और रीज़न है कि आ, ये अभी जो ये सूरत गई है, एक और पॉइंट है कि अभी जो सूरत गई तो भाई मोगली साथ में नहीं गया। अच्छा मोगली साथ में क्यों नहीं गया ये भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ, क्योंकि मोगली जो है वो सूरत जाना नहीं चाहता, ठीक है। और वो इसलिए नहीं जाना चाहता कि अब की बार जो है वो चाची 420 ने बूढ़े को बहुत अच्छा खासा अमाउंट दे दिया है, जिसकी वजह से जो है वो मोगली नाराज़ है और वो इनके साथ नहीं जाना चाहता, इसीलिए वो घर में ही रुका है। ये बहुत बड़ा जो है वो रीज़न है कि मोगली नहीं गया, जबकि कहती है कि मेरे बेटे को काम है। अच्छा बेटे को क्या काम है, ये ये इसका बेटा करता क्या है, वो तो एमबीए पढ़ एमबीए करता है ना <laughs> जिसका अभी तक कोई रिजल्ट नहीं आया, कोई कुछ नहीं आया। तो फिर एमबीए करने वाला ना तो कोई जॉब करता है उसका बेटा, ना कुछ करता है। तो फिर अब इतना बड़ा अमाउंट अगर वो देगी बुड्ढे को तो वो तो जाहिर सी बात है ना गुस्सा करेगा, क्योंकि यूट्यूब पे उसकी भी तो मेहनत है ना, एडिटिंग वगैरह का सारा काम वही करता है, तो वो तो भाई फिर गुस्सा करेगा ही। अच्छा एक और बात, इसने ये तो शो कर दिया कि इसका पति भंगार वाला है, ठीक है, कि उसका भंगार का काम है, भाई कबाड़ी वाला है, भंगार वाला है, लेकिन कभी इसने अपना बिजनेस आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया, जबकि हर टाइम बिजनेस बिजनेस करती रहती है। तो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर होने के नाते इसको अपना बिजनेस और इसको अपने काम भी आप लोगों के साथ शेयर करने चाहिए। तो इनके जो व्यूवर्स हैं वो जाके ज़रा पूछिए मैडम से, जबकि सभी को पता है कि चाची 420 का काम क्या है, ये क्या धंधा करती है, सबको पता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखो, ये पिक, ये आप बॉटल की इसकी शेप देखो कि कहाँ से इस बॉटल में इस बिल्ली का मुंह जाएगा बेचारी का। और अगर ये ट्राई भी करती है ना पानी पीने का, तो बॉटल इतनी तीखी है ना ये कि कहीं भी इसके चेहरे पे चोट लग सकती है बिल्ली के। तो ये भाई बहुत ही ज़्यादा नाइंसाफ़ी है एक पेट के साथ, और मुझे तो बहुत तरस आता है इस बिल्ली के ऊपर कि पता नहीं कब बेचारी को इस औरत से जो है वो छुटकारा मिलेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।